दोस्तो वेलकम टू अजर यूसुफ चैनल एक और खूबसूरत पॉइंट के साथ लोनावला के एक और खूबसूरत पॉइंट के साथ आपका स्वागत है इस बार हम कवर करने जा रहे है शिवलिंग पॉइंट जो टाइगर पॉइंट और लाइन पॉइंट के आगे है एप यहां पे उतने नहीं मिलेंगे लेकिन फिर भी यह देखिए यहां पे कैंटीन है यहां पे कैंटीन है और वहां पे सामने पार्किंग है और पार्किंग फ्री है तो दोस्तो एक्स्प्लोर करते हैं शिवलिंग पॉइंट लोनावला लेट्स गो फर इट दोस्तो वहां पे मैंने अपनी गाड़ी पार्किंग कर ली है यहाँ पे भी आप कर सकते हो बिल्कुल फ्री है यहाँ पे कोई चार्ज नहीं लगेगा जैसे लाइन पॉइंट और टाइगर पॉइंट पे 20 रुपए लगा था और हमको अब जाना है नीचे की तरफ यहाँ से जाएंगे हम दोस्तों अगर मौसम की बात करूँ तो वैसे तो धूप है लेकिन थंडी थंडी हवा चल रही है न तो थोड़ा अच्छा लग रहा है यह देखे व्यू तो यहाँ से ही दिख रहा है नस्दीक जाएंगे और नस्दीक जाएंगे एक प्रॉपर रास्ते से नीचे की तरफ जाना है आपको यह थोड़ा नीचे की तरफ जाना है पॉइंट को देखना वैली प्यू को देखना यह देखी और नीचे जाना है यहाँ पर सामने से तो दिख रहा है कि कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है देखते हम कितने आगे जा सकते सेफली जहां तक सेफली जा पाएंगे वहीं तक जाएंगे यहां से देखते हैं वैसे तो दोस्तो इस रास्ते से नीचे जाकर आप वहां तक जा सकते हो मेरी तो हिम्मत नहीं हो रही है क्योंके थोड़ा स्लोप है पिसले तो गए वैसे यहां से भी व्यू बहुत अच्छा है वो देखे शायद वो थोड़ा शिवलिंग जैसा दिख रहा है इसलिए इस पॉइंट को शिवलिंग पॉइंट बोलते है पता नहीं पर जो भी है व्यू बहुत अच्छा है मैं आओ क्या विडियो है यहां पर हर तरफ कोई गाओं कोई रेसिडेंचल एरिया नहीं दिख रहा है ना गाओं लग रहा है ना शेहर लग रहा है सिर्फ बड़े बड़े खेत दिख रहा है जिसमें जाड़े पानी की एक छोटी सी लहर वहां से जाती भी दिख रही है जो काफी दूर तक जा रही है और ये व्यूँ काफी अच्छी जगा है ये कैक्टस पता नहीं थोड़ा उस तरफ जाते है और उस तरफ का भी व्यूँ देखते है इस तरफ से तो बहुत खूबसूरत है एंगल चेंज करके देखते है व्यूँ कितना बदलता है वाँ जाते दोस्टों हम वहां बैठे थे वहां से अभी यहां पर उपर की तरफ हम आये हैं और मुझे यसा लगता है कि ऊपर से व्यूँ और ज्यादा अच्छा लग रहा है नीचे इतना ज्यादा जाने की जरूरात नहीं है पर यहां पर यहा से भी नीचे जाएंगे फात्रीले रास्ते कोई protection नहीं है लेकिन यहां से बहुत ज्यादा है अच्छा tat angle change view change लेकिन यहांसे मुझे लग रहा हि कि view better है आप मुझे बताना वहां से अच्छा लग यहाई है यहाँ से, व्यू देख लो बस यह देखो व्यू इससे ज्यादा और आगे नहीं जा सकते खुबसूरत है और वो सीधा सन आप बताओ दोस्तों आपको कैसा लगा यह व्यू और लुनावला का कौन सा पॉइंट आपका फेवरेट बनता जा रहा है मुझे जरूर से बताना अब मैं जा रहा हूँ वापस से उपर की तरफ उपर से फिर से व्यू दिखाता हूँ आपको मुझे ऐसा लगता है कि जादा नीचे आने की जरूरत नहीं है इन फैक उपर से व्यू जादा बेटर दिख रहा है यह देखिए हम फिर से उपर चाड़ रहे है और यहां से व्यू देखो अच्छिली यहां पे फिल किया मैंने कि जादा नीचे जाने की जरूरत है नहीं आप इन फैक उपर से आपको जादा बेटर व्यू दिख रहा है धूप बहुत जादा है तो आप ठकान काफी लग गई है रास्ता पूरा पत्री लाए और बिलकुल भी प्रोटेक्शन नहीं है जैसे टाइगर पॉइंट लाइन पॉइंट पे अपने को प्रोटेक्शन थी यहां पे प्रोटेक्शन बिलकुल भी नहीं है लेकिन सेफ है बस ओवर कॉन्फिदेंस नहीं रहना है और वीव भी बहुत अच्छा है दोस्तो इस वीडियो में इतना ही था आप मुझे जरूर कमेंट करके बताना ये वीव आपको कैसा लगा, मेरा effort कैसा लगा और अगर पसंद आ जाए तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मैं जानना चाहता हूँ वो बात कि कौन सा व्यू या कौन सा पॉइंट डिरेक्ली आपके हाट को कनेक्ट किया है मुझे जरूर से बताना अब मैं बहुत ठक गया हूँ और अगर और थोड़ी देर यहाँ पर रुका न तो धूप इतनी तेज है कि मैं काला हो जाऊंगा और आप शायद मुझे अपने वीडियो अगले वीडियो में पैचान नहीं पाऊँगे तो बहतर यह है कि मैं ये वीडियो करूँ बंद और भागू यहां से लोनावला की सीरीज फिलाल तो यहां पे खतम होती है एक और जगा है जो मुझे एक्स्प्लोर करना है लेकिन दुपेर के चार बज गए वहां तक पहुँचते पहुँचते वो जगा चालू होगी या नहीं पता नहीं देखते अगर वो जगा चालू रही तो वो जगा कवर करने के बाद ही गर पे वापस जाएंगे मिलता हूँ आपसे अगले इंटरस्टिंग वीडियो के साथ दोस्तो मेरे साथ रहना दोस्तो फैंक्यू सो मच आप जो इतना सपोर्ट देते हो